In this question we have to construct NPDA for accepting the language which have set of strings of odd palindrome. Odd palindrome means W, या तो वो W A W R होगी या फिर W B W R। और W जो है स्ट्रिंग हमारी वो that consist of either A और B और नल। प्रॉब्लम इस क्वेश्चन में ये है कि PDA के रीड हेड को लेफ्ट टू राइट रीड करते हुए ये नहीं पता चलेगा। सपोज अगर मेरी स्ट्रिंग इस टाइप की है तो उसे ये नहीं पता चलेगा कि ए, ये वाला ए जो एज ए डिवाइडर वर्क कर रहा है वो कब आया। क्यों? क्योंकि मेरी डब्ल्यू भी, डब्ल्यू स्ट्रिंग भी ए और बी को कंसिस्ट करती है। ठीक है, तो कुछ एग्जांपल इस तरह से ले सकते हैं, A B A B A या फिर A B B B A. ये क्या है मेरे W A W R type की स्ट्रिंग है और ये W B W R. Problem ये है कि लेफ़्ट टू राइट रीड करते हुए मुझे ये नहीं पता च-, अ, क्योंकि हमारे रीड हेड की प्रॉब्लम ये है कि लेफ़्ट टू राइट he read कर सकता है और किसी सिंबल को रीड करते हुए उसे नहीं पता आगे कौन से सिंबल्स आने वाले हैं या पीछे कौन से सिंबल्स जा चुके हैं, पी-, कौन से सिंबल रीड कर चुका है उसको स्टोर करने के लिए स्टैक मेमोरी है। ठीक है, तो जब तक मेरे ये डब, आ, ये स्ट्रिंग होगी, जब तक मैं डिवाइडर फाइंड नहीं कर सक-, कर लेता तब तक डब्लू ए और बी इन जनरल मैं इस तरह से लिख सकता हूँ डब्लू आर। स्टार्टिंग में इनिशियल स्टेट होगी मेरी क्यू नॉट। अब क्यू नॉट से, क्यू नॉट से डब्लू रीड करते हुए मुझे कैसे पता चलेगा, मान लो कोई सिंबल अगर ए आया मेरे इनपुट टेप में कि वो फ-, आ, फ-, आ, फर्स्ट हाफ ऑफ स्ट्रिंग का सिंबल है या फिर वो ए-, एक डिवाइडर है। क्यों मुझे नहीं पता चलेगा, क्योंकि हमारी डब्लू स्ट्रिंग भी ए और बी से ही कंसिस्ट हुई है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे गेस करूँगा। क्यू नॉट स्टेट पे जब मैं हूँ और मैं कोई सिंबल रीड कर रहा हूँ, मेरी मशीन क्यू नॉट स्टेट पे है और मैं कोई सिंबल रीड कर रहा हूँ, I will guess, मैं दो एज अ ट्री मैं कंसिस्ट करूँगा और जो भी पाथ पे मेरे को आंसर मिलेगा, जैसे कि लास्ट क्वेश्चन में किया था, उसको मैं उस पाथ को मैं एक्सेप्ट कर लूँगा। मैं कोई सिंबल अगर मान लो ए आया, उससे पहले भी कुछ था यहाँ पे, यहाँ हमारी स्टैक है। तो मैं दोनों चीज़ें सोच के चलूँगा यहाँ पे। पहला कि ये ए हो सकता है, ये जो ए आया है, ये वाला ए सिंबल ये भी हो सकता है कि वो फ़र्स्ट हाफ़ ऑफ़ स्ट्रिंग का पार्ट हो, क्योंकि हमारे रीड हेड को नहीं पता है, वो गेस करेगा। या फिर ये ए डिवाइडर भी हो सकता है। डिवाइडर मीन्स कि इस डिवाइडर के बाद आने का मतलब ये है कि first half of the string is over अब इसके बाद सेकेंड हाफ़ स्टार्ट होगा। फ़र्स्ट हाफ़ में हम पुश कर रहे थे सेकेंड हाफ़ में हमें, मान लो जैसे यहाँ सेकेंड हाफ़ में बी आया है और स्टैक में टॉप पे बी पड़ा होगा क्योंकि हमने फ़र्स्ट हाफ़ को पुश कर दिया है स्टैक में तो इस बी के कॉरस्पॉन्डिंग मुझे टॉप ऑफ़ द स्टैक को पॉप करना है, यानी कि फ़र्स्ट हाफ़ में पुश करना है। डिवाइडर अगर मुझे मिल जाता है तो अब सेकेंड हाफ़ से मुझे पॉप करना स्टार्ट करना है, यानी कि अगर डिवाइडर मिल जाता है मुझे तो मैं स्टेट चेंज कर दूँगा Q1 और अगर ये first half of the string का ही पार्ट है तो स्टेट रहेगी क्यू नॉट यानी कि क्यू नॉट स्टेट पे एक सिचुएशन में मैं पर्टिकुलरली मेरे पास दो ऑप्शंस हैं। कैसे? ओके तो हमने इसमें ट्रांजिशन फ़ंक्शन ऐसे बनाया है कि जब तक मैं क्यू नॉट स्टेट पे हूँ, कोई सिंबल इनपुट टेप पे आया तो आ, इसमें हमारे पास मशीन के पास चॉइस होगी। या तो वो उसे मान सकते हैं कि वो फ़र्स्ट हाफ़ ऑफ़ स्ट्रिंग का पार्ट है या फिर एज ए डिवाइडर। अगर वो फ़र्स्ट हाफ़ ऑफ़ स्ट्रिंग का पार्ट है तो मैं उसे पुश कर दूँगा। जेड नॉट को ए जेड नॉट से रिप्लेस कर दिया यानी कि मैंने इस ए को यहाँ पुश कर दिया।
अगर मैं उसे मान के चल रहा हूँ कि नहीं, वो first half of the string का पार्ट नहीं है, वो एज अ डिवाइडर है, तो अगर कोई डिवाइडर सिंबल आता है तो मुझे कोई रिस्पॉन्ड नहीं करना है, मुझे सिर्फ और सिर्फ स्टेट चेंज करनी है। डिवाइडर सिंबल सेज कि first half of the string is over. मैंने उसे कैसे रिकॉर्ड किया? स्टेट चेंज करके। मैंने उसे स्टेट चेंज कर दी उस मशीन की। तो ये क्यू नॉट में पॉसिबल सिचुएशंस जो जो हो सकती हैं वो सारे लिख दिए उसमें, और हर सिचुएशन पे मैं दो केस कंसिडर करके चलूँगा। ठीक है, तो दो पाथ बनेंगे, एक हिरार्किकल ट्री की फॉर्म में आ, मेरे आ, मशीन रन करेगी। अब जिस भी पाथ से ट्री में रूट से लीफ तक जिस भी पाथ पाथ में मेरे को आंसर मिल जाएगा वो सीक्वेंस ऑफ ट्रांजिशन फंक्शंस मेरे आंसर के पार्ट हो जाएंगे। यानी कि मेरे को अगर जिस पाथ से आंसर मिलेगा तो उसी पाथ में जिस उस पाथ में मैंने जिस सिंबल को डिवाइडर कंसिडर किया था वो मेरा फाइनल डिवाइडर हो जाएगा। अब सपोज क्यू नॉट स्टेट से मैं स्टेट अगर चेंज हो जाती है Q one, that means first half the string is over, second half में मेरे हमें पॉप करना है। अगर इनपुट टेप और top of the stack match कर रहे हैं तो मैं टॉप ऑफ the stack को एप्सिलॉन कर दूंगा। सिमिलरली लाइक this. Finally मेरी स्ट्रिंग भी ख़त्म हो गई है और टॉप ऑफ the stack में भी सिर्फ जेड नॉट है, तो मैं मैंने स्टेट चेंज कर दी, फाइनल स्टेट पे ले गए। अगर ये सिचुएशन आती है तो हमारी स्ट्रिंग एक्सेप्ट हो जाएगी, एक्सेप्टेंस थ्रू फाइनल स्टेट।